हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माया चानल सो फ्रेंड्स आज में आपके साथ शेयर करने वाली हूं केरेला की बहुत ही फेमस डिश जिसका नाम है नीर डोसा नीर का मतलब पानी होता है और इस रेसिपी में पानी की कॉंटिटी बहुत ज्यादा होती है तो इसलिए इसका न जबजी होती है एक इसके लिए special चट्नी होती है उसके साथ आप खा सकते हैं और चट्नी की रेसिपी अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे बताइए का मैं आपके साथ जरू शेयर करूंगी तो आज मैं इसी डोसे का आपको पूरी चीजे बताऊंगी सारा measurement बताऊंगी छ काफी comment आते हैं कि जो recipes मैं बनाती हैं आप लोगों से वैसी नहीं बनती है तो उसका reason यही है कि आप लोग skip कर देते हैं तो बीच में काफी चीजे से चूट जाती है जिसकी विज़े से पता ही नहीं चलता कि उस recipe में actual मैं क्या किया है मैंने तो आप पूरी आप कोई भी चावल ले सकते हैं जो भी आप यूज करते हैं इसको मैं एक बॉल में ट्रांसफर कर लोगी और इनको अच्छी तरह से मैं वाश करूँगी दो तीन बार आप इसे वाश कर लेजेगा ये देखिए और अब हम इसको चार से पांच खंटे के लिए रख देंगे और ये देखिए चार से पांच खंटे के बाद हमारे चावल काफी अच्छे से फूल गए हैं और ये नेल से अगर आप तोड़ेंगे तो बहुत ही आसानी से ये तूट चाहेंगे इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से भीग चुके हैं पानी हमने इसक करूंगी कोकोनट तो अगर आप चाहें तो फ्रेश नारियल जो आता है वो भी ले सकते हैं वो नहीं है तो घर में जो होता है नारियल वो आप यूज कर सकते हैं थोड़ी देल के लिए गरम पानी हम भी हो दीजेगा और उसका ब्लैक पार्ट रिमूव कर दीजेगा और अ मतलब काफी कह सकते हैं सौफ्ट है एक तरीके से यह बहुत जादा थिक नहीं है इसी तरह से हमें बैटर बहुत पतला चाहिए और मिक्सर जार का भी हमने इसमें पानी डाल दिया यह देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है बिल्कुल पानी की तरह है अब इसमें मैं और पा जाएगा या फिर यह चिपक जाएगा बुरी तरह से यहां पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लिजएगा और इसको मिक्स कर लिजए और यह देखिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है आप चाहें तो इस चम्चे से भी डाल सकते हैं और इस तरह से आप एक कटोरी ल पैन को थोड़ा टेड़ा करके हम इसे जल्दी से डाल देंगे तो यह देखिए इसमें जाली हो बन गई है और इसको चारो तरफ से हम घुमा देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा बैटर है वो चारो तरफ चिपक जाए अच्छी तरह से तो यह जो इसमें आप जाली देख रहे और यह देखिए बिल्कुल रेडी है फ्लेम आप इसमें हाई रखिएगा लो फ्लेम पर यह नहीं बनाईएगा अब इसको हटा लेते हैं बहुत ही आराम से रिमूफ हो जाता है पैन से इसको फोल्ड करेंगे हाथ से पकड़के और यू कन सी कितनी प्यारी जाली बनी है य हरवार उसे अच्छी तरह से चला लीजेगा वरना जो चावल है वो नीचे तले में चिपक जाएंगे जो चावल का पाउडर है इसलिए हरवार चला के करिएगा और यह देखिए दूसरा भी मैंने इसी तरह से डोसा बनाया है तो सारे डोसे मैं इसी तरह से बना लूँग इसमें काफी सारी चीज़े एड की हैं अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो मुझे जरूर बताइएगा मैं शेयर करने का ट्राय करूंगी और इसको बनाना देखा आपने कितना आसान है आप बहुत जल्दी इसे जटपट बना सकते हैं तो आप आप लोगों को मेरी इ वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें आप किसी और किस तरह की रेसिपी चाहते हैं आप मुझे जरूर बताइएगा मैं ट्राय करूंगी बनाने का इसी तरह की न्यू रेसिपी के साथ में मैं आपसे बहुत जल्द मिलोंगी जब तक आप मेरी वीडियो को कि टे के और दुक्त करूंगी और बाय बाया है